नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं HDV News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। देखिए, जब से मुगलों के इतिहास को हटाया गया है NCERT की पुस्तकों से, तो विपक्ष बौखला गया है। यहां पर अब एक एक के बाद एक बड़े नेताओं का बयान सामने आ रहा है। पहले तो आपको मैं बता दूं, कपिल सिब्बल का बयान आया, वरिष्ठ अधिवक्ता है, राज्यसभा सांसद हैं। कपिल सिब्बल को इतनी दिक्कत हो गई कि उन्होंने ट्वीट कर दिया और लिखा कि अब लग रहा है कि 2014 के बाद जो इतिहास हो रहा है उसको पढ़ाया जाना चाहिए। मतलब pm modi पर उन्होंने तंज कसा। दर्शकों, आपको बता दें कि NCERT की किताबों से गांधी की हिंदू मुस्लिम एकता की खोज को हटाया गया। इसके साथ साथ आरएसएस पे जो प्रतिबंध है उससे रिलेटेड जो बुक्स थी उनको भी हटाया गया। गुजरात दंगों से जुड़ी बातें भी हटाई गई और आंदोलन में बदले हुए विरोध प्रदर्शन, ये सभी पुस्तकों को हटा दिया गया है। Rajdeep Sardesai का भी कमेंट आया है, मेरे साथ मौजूद है, इस पे बात करने के लिए विस्तार से जान लेते हैं कि आखिर पाठ्यक्रम में जो बदलाव हुए हैं उससे विपक्ष को क्या चुटकी लेनी है, उससे विपक्ष के पास क्या मुद्दा है और मुद्दे को भुनाने की किस हद तक कोशिश की जा रही है। मैं स्वागत करना चाहूंगी अजय पत्रकार जी का। सर, बहुत स्वागत है आपका। दर्शकों को जरा बताइए कि पाठ्यक्रम में जो बदलाव हुए हैं वो जनता के हित में हुए हैं और इसके साथ साथ विपक्षियों में जो बौखलाहट है वो क्या दर्शाती है।
देखिए, आपको बता दें, ये बाकायदे कोरोना काल पे एक स्टीयरिंग कमेटी बनी थी।
जी। हम्म।
स्टीयरिंग कमेटी ना ही गवर्नमेंट बनाती ना ही कोई वो, एक उसका बाकायदे एक सिस्टम है वो होता है।
हम्म।
उस स्टीयरिंग कमेटी की सिफारिश थी। इसके पहले भी ऐसे हुआ है, काफ़ी अमेंडमेंट हुए, 75 में अमेंडमेंट हुए थे।
हाँ। हाँ।
75 में इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी के तुरंत बाद इतनी ज़्यादा चेंजिंग की थी, इतना गलत इतिहास कर दिया था कि पूछिए नहीं।
जी।
इस समय ऐसा कुछ नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ, राम की शक्ति वाला पाठ भी हटाया गया है, फिराक गोरखपुरी का हटाया गया है।
हम्म। ठीक है।
फिराक गोरखपुरी का इसलिए हटाया गया कि नेहरू जी को एक सम्मान दिया गया।
हम्म।
नेहरू जी फिराक गोरखपुरी के सामने आंख तक लड़ाने में डरते थे और फिराक गोरखपुरी जिस भी मंच में होते थे नेहरू जी उतर के चले जाते थे।
हम्म। ठीक है।
और Congress की जो सबसे दुखती रग है फिराक गोरखपुरी, कि उनका नाम से इतनी दहशत थी Congress में नेहरू जी के।
हम्म। ठीक है। हाँ।
नेहरू जी थर-थर कांपते थे।
हाँ, हाँ, हाँ।
उस चैप्टर को हटाया, उनकी आत्मा को कितनी शांति हुई होगी आज। जवाहरलाल नेहरू Congress के लिए शायद सबसे बड़ा एहसान किया है।
हम्म।
Congress को सबसे पहले धन्यवाद देना चाहिए कि इतिहास शायद उतना पढ़ा नहीं है उन्होंने, Rahul gandhi ने।
हम्म। हम्म।
Rahul gandhi को सबसे पहले धन्यवाद देना चाहिए कि, कि फिराक गोरखपुरी हटाए गए।
हम्म।
दूसरी बात यह है कि उसमें यह हटाया गया कि गोडसे किस कास्ट का था।
हम्म।
अगर इतिहास में मोतीलाल नेहरू के पिताजी का नाम लिखा जाता, क्या बताऊं मैं चैनल से, या अगर इतिहास में लिखा जाता मोतीलाल नेहरू के पिताजी के बाबा का, क्या Rahul gandhi अपने बाबा का नाम बताएंगे मोतीलाल के पिताजी?
हम्म। हम्म। हम्म।
मगर हिंदुस्तान की जनता जानती है मोतीलाल जी के पिताजी का नाम क्या था, क्या मजहब थी, क्या जाति थी।
हम्म।
तो ये सब चीज़ें जो हैं, ये जो हटाई गई बिल्कुल सही चीज़ें हटाई गई। निराला जी का हटाया गया है और तमाम लोगों का हटाया गया है। तो वो चीज़ें जो एक डिस्प्यूटेड थी, Mughal History कतई नहीं हटाई गई।
हम्म।
ये एक योजनाबद्ध तरीके से साजिश की गई है। मैं आपको फिर बता रहा हूँ कि कहीं पे भ्रष्टाचारी लोग, ये लोग कहीं सुप्रीम कोर्ट जाते हैं कि हम बच जाएं, हमारे ऊपर मुकदमे ईडी की जांच ना हो, इतना पैसा हम डकार जाएं।
हम्म।
चिदम्बरम जी के ऊपर इतनी जांचें चल रही हैं, जाने कितने की वो दवा वो कर लेते थे, अपने यहाँ गोभी उगा, उगा लेते थे।
ठीक है।
ये सब लोग लगे हैं कि इनको इनके जांचें, इन्हीं लोगों ने क्या किया, अफवाह उड़ा दी, मुस्लिम हिस्ट्री, मुस्लिम हिस्ट्री हटाई जा रही। ये पूरी पूरी योजनाबद्ध देश में आग भड़काने की योजना थी।
हम्म।
मगर मैं आपको बता रहा हूँ, टोटल मुस्लिम समाज के अभी तक कहीं से कोई बयानात नहीं आए।
हम्म।
मुस्लिम समाज खामोश रहा।
हम्म।
इन नेताओं ने ज़बरदस्ती उनको जाके उत्तेजित किया कि ये हुआ वो हुआ, मगर मुस्लिम समाज खामोश हो गया, चूँकि वो जानता था ये खेल हो रहा।
हम्म।
ओवैसी साहब ने भी मौके का फ़ायदा उठाने की कोशिश की, हर एक ने की, लालू ने भी की, Congress के उन्होंने की।
हम्म।
अब आपको बता रहे हैं, Rajdeep Sardesai जो बहुत बड़े पत्रकार हैं, उनका एक बार उन्होंने कैसेट भी जाके पार्लियामेंट में जाके रख दी कि उनके पास बहुत बड़ा अमाउंट है, इतने ईमानदार कैसेट जाके उन्होंने, जब मनमोहन सिंह का अविश्वास प्रस्ताव आया था।
जी जी जी। हम्म।
अभी क्या हुआ, उस दिन जब उस पत्रकार की बेइज्जती हो रही थी, Rahul gandhi कह रहे थे हवा निकल गई, तब राज-, राजदीप जी, राजदीप जी सरदेसाई की इतनी प्यारी मुस्कान थी, इतनी प्यारी मुस्कान थी कि वास्तव में जैसे शर्मिला टैगोर की लोग कहते थे, किसी ज़माने में उनकी मुस्कान बहुत ज़बरदस्त थी, शर्मिला टैगोर की वो मुस्कान थी इतनी, या जैसे शोले फिल्म में हेमा मालिनी की थी पेड़ के पीछे वाली मुस्कान, वो मुस्कान उन्होंने की, परंतु वो कुछ बोले नहीं, अभी तक उन्होंने इस टॉपिक पे नहीं बोला।
हम्म। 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 जी।
वही Rajdeep Sardesai ने इस टॉपिक पे बोला जरूर है, मगर आपको बता रहे हैं कि बहुत सीनियर पत्रकार होने के नाते उन्होंने जो बोला है उस पर तो हम कोई कमेंट नहीं कर सकते, मगर दिनेश प्रसाद जी का जो उसके डायरेक्टर NCERT के मिस्टर सलमानी जी का, उनका बयानात आया है, उनके बयानात में बहुत साफ है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, कहीं पर भी कोई उस तरह का नहीं हटाया गया है, भेदभाव नहीं।
जी। हम्म। भेदभाव नहीं किया गया है, निदेशक ने यही कहा है।
गांधी जी के, हाँ, उन्होंने ये भी कहा गांधी जी का सम्मान था, है वह रहेगा, गांधी जी के उस पर कुछ नहीं किया गया।
जी। हाँ जी।
और वास्तव में हिस्ट्री जो लिखी गई है बेहद गलत लिखी गई।
हाँ।
बहुत सीधी सी बात है, बहुत छोटी सी बात है, कहीं पे जोधाबाई की शादी का अकबर का उल्लेख नहीं है, ये गलत इतिहासकारों ने लिख दिया है।
हम्म।
अगर इन इतिहासकारों ने लिखा तो मोतीलाल के बाबा का नाम भी लिखते, पिताजी का नाम, ये पूरा हिंदुस्तान जानता, पूरा वर्ल्ड जानता है।
ठीक है।
फीडल कास्ट्रो के इंदिरा जी के क्या संबंध थे लिखे जाते।
हम्म।
महात्मा गांधी का मर्डर हुआ, महात्मा गांधी का मर्डर का लिखा जाता, ललित नारायण मिश्र का हत्या बाकायदे कराई गई, उस पर लिखा जाता, नहीं लिखा।
जी।
लाल बहादुर शास्त्री जो हमारे देश के बेहतरीन प्रधानमंत्री थे, उनकी हत्या हो गई वहाँ पे ताशकंद में, क्या हुआ, उनके फपोले हो गए थे ना, उनका पोस्टमार्टम इंदिरा जी ने कराया ना कुछ, इस पे लिखा जाता कि उनकी भी मृत्यु हुई।
बिल्कुल बिल्कुल हम्म। बिल्कुल।
अगर 2 अक्टूबर को गांधी जी की हुई तो लाल बहादुर शास्त्री जी की हुई, मगर पढ़ाया यहाँ गया सब चीज़ उल्टा।
जी।
गेहूँ और गुलाब चैप्टर जरूर पढ़ाया गया चूँकि नेहरू जी का था, मगर नेहरू जी का ये नहीं पढ़ाया गया कि उन्नीस सौ बासठ में हमारी हार की वजह सिर्फ नेहरू थे।
जी।
देश में अंधाधुंध नसबंदियाँ करा दी गई 75 में, 76 में, तुर्कमान गेट पे गोलियां चली, तोप लाई गई, वो चीज़ हमारे हिस्ट्री में नहीं पढ़ाई गई।
हम्म।
और किया किसने, सिखों का नरसंहार हुआ और हमारी सबसे बहादुर कौम को कुचल दिया गया, हमारा दाहिना हाथ कुचल दिया गया, हम लोग उस दिन से विकलांग हो गए।
जी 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 जी।
पूरे हिंदुस्तान बनना लिट्टे जैसे आतंकवादी होते नहीं, ये चीज़ नहीं पढ़ाई गई। अब पढ़ाया क्या गया, इन लोगों ने सबसे ज़्यादा अमेंडमेंट किया था, तो वो कहावत है चोर की दाढ़ी में तिनका।
हम्म।
इस समय कोई भी अमेंडमेंट ऐसा नहीं हुआ है। आप यहाँ से अंदाज़ा भगवान राम का वो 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 हटाया गया चैप्टर से, तमाम चीज़ें ऐसी जो चैप्टर से मगर कहीं मुस्लिम उसका नहीं किया गया। ये योजनाबद्ध तरीके से करीब पाँच दिन से ये अफवाहें उड़ाई गई वेल प्लान्ड वे वे में। ये वो लोग हैं जो अभी तक इतिहासकारों में, मीडिया में, राजनीति में छाए थे, जो अभी तक के इतिहास में वो जब हताश हो रहे हैं तो इस तरह से कहीं ना कहीं पटाखे फेंकते रहते। इसलिए हम लोगों को अलर्ट रहना पड़ेगा, हर एक को, हिंदुस्तान के हर नागरिक को।
हाँ।
आज कोर्ट ने भी यही डिसीजन दे दिया, ये राजनेता आम आदमी से बड़े नहीं हैं।
हम्म। जी आज का
तो हम लोगों को अलर्ट होना पड़ेगा, हिंदू मुस्लिम सबको। ये हताश राजनीतिक नेता कोर्ट से जवाब पाए, इनको फील्ड में भी आप जवाब दीजिए, क्योंकि इनका काम है ये कहीं उर्दू के नाम पे, कहीं मुस्लिम के नाम पे हिंदू मुस्लिम को लड़ाते रहे। इनको
अच्छा अजय जी, मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है, देखिए आपने तो बखूबी ये कह दिया कि कहीं ना कहीं ये लड़ाने का काम है, आप ये बताइए कि क्या NCERT के कुछ बदलावों को लोकसभा चुनाव के मद्देनजर इशारों पर समझाया जा रहा है? क्या जनता को ये मैसेज दिया जा रहा है विपक्षियों के द्वारा कि आपने मुगलों के इतिहास को हटा दिया, यानी कहीं ना कहीं मोदी एक छत्र राज चाहते हैं, ऐसा कमेंट सोशल मीडिया पर आ रहा है। तो आप जरा बताइए कि चुनाव के मद्देनजर क्या ये किया जा रहा है, लड़वाने का काम किया जा रहा है?
देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ, आज से चार दिन पहले गुलाब देवी जी का एक बयान था कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ।
हाँ।
मुझे भी मिला, बाकायदे प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, मेरी उनकी फैमिली से बात भी हुई नरसों रात को।
हाँ।
उन्होंने कहा उसके बावजूद भी इतनी फास्ट हो रही, इतनी फास्ट हो रही कि आप समझ लीजिए कि वो बयान के बाद भी इतना फास्ट अटैक रहा मीडिया का इनडायरेक्ट वे पे, जिसमें आपको हमने एक पत्रकार की ओर इशारा भी कर दिया है।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
इन सब लोगों ने एक योजनाबद्ध तरीके से इतनी भद्दी अफवाह उड़ाई, सब जगह ये न्यूज़ चली, मगर गुलाब देवी के ने सबसे पहले बयान दिया, NCERT के उन्होंने बयान दे दिया, और आप समझ लीजिए कि शिक्षा मंत्रालय से भी आ गया, उसके बावजूद भी बेल प्लांट के इतिहास से हटा दिया गया।
जी।
कुछ लोग उसमें खुश हुए कि चलिए ठीक रहा, कुछ लोग नाखुश हुए। ओवैसी साहब भी बयान दे रहे, मदनी साहब मिलने गए, मदनी साहब मिलने गए।
हाँ।
मदनी साहब को भी इस बात का दुख है, मुस्लिम का जो सबसे बड़ा वो है, और शाही अब्दुल्ला बुखारी को किस तरह से अफवाहें उड़ाई जाती है, और उसमें बड़े किसी का बयान नहीं आया ये सब लोगों ने। अब पूरे मीडिया में आज भी कब्जा है जनता को। ये योजनाबद्ध तरीके से आपको बताना है, जो ये बिहार बंगाल में दंगे हुए सिर्फ इसलिए भी कराएंगे कि वोट मुझे थोक में मिल जाए। बिहार में यह है कि नीतीश कुमार का है कि लालू से वोट मेरे पास आ जाए, वहाँ ममता का। यही पोजीशन नेहरू जी करते रहे। सैंतालीस के बाद वो नारा लगाते, तुमको कौन पाकिस्तान भेजेगा, मैं हूँ, तुम हिंदुस्तान में रहोगे।
हाँ।
कोई पाकिस्तान नहीं भेज रहा था। कभी अटल बिहारी वाजपेयी ने मुस्लिम को पाकिस्तान भेज रहे, कभी मोदी ने नहीं कहा है, ऐसा कभी नहीं कहा। ये जानबूझ के मुस्लिम वोट पॉकेट में चाहिए इन लोगों को, इसलिए कराया गया। ये योजना थी, आप समझ लिए, लड़ाने की थी, मगर हमारा देश, इस देश की एकता है, हस्ती मेरी मिटती नहीं है।
ठीक है।
अब NCERT का बिल्कुल ही हो गया। पाँच दिन से जो खिलौना था ये वामपंथियों ने भेजा हुआ है और विपक्षी हताश उसमें। और ये सूरत में जब सूरत की मीटिंग हुई है, सूरत में लोग गए, उसके पहले दो ही खेले गए, एक कोर्ट के जरिए, एक ये जरिए, और दोनों धड़ाम हो गए।
हम्म।
और आज सीबीआई वाला भी उन्होंने साफ डिसीजन दे दिया कि रिजेक्ट कर दिया।
हस्तक्षेप नहीं कर सकते। जी हाँ। अच्छा अजय जी, मेरा आपसे अंतिम सवाल है, कुछ शब्दों में बयां कीजिए, क्या मुगलों के पूरे इतिहास को हटाया गया है या फिर कुछ वैसे पार्ट्स को हटाया गया है जो कहीं ना कहीं सही नहीं थे? जरा बताइए।
मुगलों के किसी भी इतिहास को नहीं हटाया गया है, किसी भी इतिहास को नहीं हटाया गया, ये हम आपको क्लियर कर दें।
हाँ। हाँ, कैसे? हाँ।
दूसरी बात, गांधी जी के भी किसी भी उसको नहीं हटाया गया है।
हम्म।
नाथूराम गोडसे में एक चीज़ लिखी गई थी, महाराष्ट्र के ब्राह्मण था, पुणे का ब्राह्मण था चितपावन, ये शब्द हटाया गया क्योंकि ये गलत था, ये जानबूझ करके दिया गया था, ये जानबूझ करके दिया गया था और बहुत अफवाहें उड़ाई गई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस दिन भी ये डिबेट में हम लोगों ने कहा था, फिराक गोरखपुरी वाला, और ये एक बहुत भद्दा मजाक हुआ है देश के साथ कि मीडिया का इतने समय बर्बाद किया। और ये न्यूज़ें जो प्लांटेड हुई है, एक योजना स्कीम के तहत हुई है कि सीजीआई में वहाँ जाना, उसके बाद उसके पहले सूरत में जाना, ये करना, ये जानबूझ के पूरे देश में इस तरह की अफवाहें उड़ा करके और आपस में डिस्प्यूट कराने की, ये है असलियत।
हाँ। हम्म। जी।
ठीक है, तो देखिए हमारे वरिष्ठ पत्रकार ने बखूबी बता दिया है कि कौन-कौन से वो चैप्टर्स हैं जो कहीं ना कहीं कुछ गलत तरीके से पेश किए गए थे, उनको हटाया गया है। लेकिन ये कतई बोलना गलत है कि पूरे मुगल इतिहास को बदल दिया गया है।
आपको एक ताजुब की बात बता दें कि सबसे हंसी की बात ये रही, इसमें कपिल सिब्बल ने एक बयान जारी किया लेटेस्ट, उसके बाद Rajdeep Sardesai ने जारी किया और ओवैसी जी ने जारी किया, तमाम लोगों ने जारी किया।
हम्म। हाँ। हम्म।
हम तो इन सबसे अच्छा कहेंगे मदनी साहब को।
हाँ।
मदनी साहब डायरेक्ट गए और अमित शाह से उनकी बातचीत हुई, मगर मदनी साहब को कंसेप्ट क्लियर रहा, अब्दुल्ला बुखारी को कंसेप्ट क्लियर रहा कि ऐसा कुछ नहीं है, बड़े उनको क्लियर रहा।
हाँ। हाँ।
इसका मतलब ये हुआ इन नेताओं से वो लाख गुना अच्छे हैं और उन्होंने कंसेप्ट क्लियर किया।
हाँ।
गुलाब देवी ने क्लियर किया कि कतई भी इस तरह का कोई भी नहीं हटाया जा सकता। सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्लियर किया, शिक्षा विभाग ने क्लियर किया और डायरेक्टर ने किया। अब बताइए इन लोगों ने जो बयानात जारी किए थे, अगर सुबह का बयानात देख लिए, वहाँ के डायरेक्टर देख लिए, तो सब ये पता चला कि सब हवा में, सूत न कपास कोड़म कोड़ा लट्ठम लट्ठा है, बगैर उसके आग लग रही है।
जी। हम्म।
तो इससे पता चलता अब उन बयान पे अगर कोई प्रतिक्रिया दे दे, पता चला वो बयान जीरो हो गए। जब उन्होंने डायरेक्टर ने बताया तो ऐसा कहीं कुछ हुआ ही नहीं।
हम्म। ठीक है, तो देखिए हमारे वरिष्ठ पत्रकार अजय जी ने बखूबी आपको समझा दिया कि किस तरीके से ये जो बातें हैं वो पोर्ट्रे की जा रही है, यानी जनता को गुमराह करने की पूरी कोशिश की जा रही है और इस कोशिश को नाकाम कर रही है केंद्र सरकार। कहा जा रहा है कि मुगलों के इतिहास को पूरी तरीके से नहीं हटाया गया है, लेकिन जनता को ये गलत संदेश देने की कोशिश विपक्ष पार्टियां कर रही हैं। तो पूरे विस्तार से आप समझिए और आपकी जो भी राय हो इस बाबत हमें कमेंट करिए। आपका शुक्रिया अजय जी, और दर्शकों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।